तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? नमस्कार दोस्तों, मैं जीत एक और नई वीडियो नई टॉपिक के साथ मेरे यूट्यूब चैनल जीत रिक्शा एजेंसी में आप सबका तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का टॉपिक फिर से मैं 48 वोल्ट चार्जर के ऊपर लेके आया हूं। आप देख सकते हो दोस्तों, हमारा जो नीचे बैटरी रखी हुई है और हमारा ये चार्जर हमारी बैटरी से भी कनेक्ट है। आप देख सकते हो दोस्तों, हमारे एम्पियर मीटर में हमारे 20 से ऊपर सुई जा रही है और हमारी सारी बल्ब भी ऑन है चार्जर के। तो दोस्तों देखिए, अभी हमारे एम्पियर जो आ रहा है ये 16 एम्पियर आ रहा है, जी हाँ 16। दोस्तों ये हमारे बैटरी चार्ज करने के लिए काफ़ी है। तो दोस्तों देखिए, आप एम्पियर बढ़ा के ज़्यादा जल्दी चार्ज कर सकते हो, लेकिन आपकी बैटरी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं करेगा, यानी ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। दोस्तों जी हाँ, ये 16 एम्पियर जो आ रही है, जो हमारे देख सकते हो आप क्लैम्प मीटर में जो डीसी वोल्टेज में हमने लगा रखा है, ये बिल्कुल सही है आपकी बैटरी चार्ज करने के लिए। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा ई रिक्शा रिलेटेड वीडियो पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल जीत ई रिक्शा एजेंसी को सब्सक्राइब करें, चाहे मोटर कंट्रोलर चार्जर कुछ भी हो दोस्तों।